Hello students, welcome to our channel physics point. जैसा कि आप जानते हैं कि प्रीवियस क्लास में हमने effective mass of an electron या कहें कि electron के प्रभावी द्रव्यमान को डिस्कस किया था। आज की जो क्लास है इसमें हम एक बेहद महत्वपूर्ण टॉपिक को डिस्कस करेंगे जो एग्ज़ाम में बहुत बार पूछा जाता है। तो आज का जो हमारा जो टॉपिक है वो है ऋणात्मक द्रव्यमान का भौतिक उद्गम। मतलब ऐसे कह सकते हैं कि the physical significance of negative mass, मतलब जो नेगेटिव जो मास है उसका फिजिकल सिग्निफिकेंस क्या है। तो इसको डिस्कस करने से पहले यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड्स को भी बताएं ताकि वो भी इनका बेनिफिट ले सकें। इसके साथ ही हमने न्यूक्लियर एंड पार्टिकल physics की लगभग तीन यूनिट को पहले अपलोड कर दिया है और Solid State physics के अंतर्गत जो यूनिट सेकंड है ये उसका लास्ट टॉपिक है। इसके बाद में हम यूनिट थर्ड को डिस्कस करेंगे। तो आज का जो लास्ट टॉपिक है वो हम पहले बता चुके हैं कि ऋणात्मक द्रव्यमान का भौतिक उद्गम, मतलब फिजिकल सिग्निफिकेंस क्या है नेगेटिव मास होने का क्रिस्टल के अंदर। तो देखो, इसको प्रूव करने के लिए, ऋणात्मक द्रव्यमान के फिजिकल सिग्निफिकेंस को बताने के लिए चार्ल्स किटल नामक एक साइंटिस्ट हुए, उन्होंने एक एक्सपेरिमेंट किया और चार्ल्स किटल की ही एक बहुत ही अच्छी बुक आती है Solid State physics के अंतर्गत, जो CSIR NET हो या किसी किसी भी प्रकार की एग्ज़ाम हो उसके उसके पॉइंट ऑफ व्यू से बेहद महत्वपूर्ण है। तो देखो, ऋणात्मक द्रव्यमान के भौतिक उद्गम को समझाने के लिए, मतलब जो नेगेटिव मास है उसके फिजिकल सिग्निफिकेंस को समझाने के लिए चार्ल्स किटल नामक साइंटिस्ट हुए, उन्होंने क्या किया, एक प्रयोग किया। अब देखो, प्रयोग कुछ इस हिसाब से बहुत ही आसान प्रयोग है। इस प्रयोग में क्रिस्टल के आगे सुचालक ग्रिड रखते हैं, मतलब सुचालक ग्रिड मतलब जैसे ये क्रिस्टल रख दिया आपने, इसके बाद में इसके आगे एक ग्रिड रख दी जिस पे आपने ज़ीरो पोटेंशियल लिया, एक बार पॉजिटिव पोटेंशियल लेंगे, मतलब इसको चार्ज्ड है कहने का मतलब ये, जिस पर धनात्मक, ऋणात्मक और शून्य विभव क्या लिया जाता है। तो देखो, सबसे पहले हम देखते हैं कि एक क्रिस्टल लिया हमने, इसके आगे हमने एक ग्रिड लगा दी, सुचालक ग्रिड है जिस पे हमने पोटेंशियल ज़ीरो रखा है। उसके बाद में हमने क्या किया, एक electron पुंज इस पे आपतित किया। तो जो हम देखते हैं कि एक्सपेरिमेंट के थ्रू कि जो ये electron जो पुंज है ये क्रिस्टल को आर पार निकल जाता है।
जब हम क्रिस्टल लिया हमने दूसरे केस में और उसके ऊपर हमने पॉजिटिव पोटेंशियल रखा, जैसे ये ग्रिड जो है इस पे हमने पॉजिटिव पोटेंशियल रखा इसके आगे, अब इस पे आपने electron पुंज को फिर से आपतित किया तो ये जो electron जो पुंज है वो रिफ्लेक्ट होके चला जाता है। जब हमने पॉजिटिव पोटेंशियल पे रखा, जब जीरो पोटेंशियल पे था तो ये इसको आर पार क्रिस्टल को पार करके चला जाता है। फिर हमने थर्ड एक्सपेरिमेंट कुछ इस प्रकार से किया, हमने क्रिस्टल लिया फिर से और इसको हमने नेगेटिव पोटेंशियल पे रखा ग्रिड को, तो भी हम देखते हैं कि जो ग्रिड है, जो electron पुंज है जो हमने आपतित किया है वो क्या हो गया, फिर से रिफ्लेक्ट होके चला गया। तो जब पॉजिटिव पोटेंशियल और नेगेटिव पोटेंशियल हम रखते हैं ग्रिड पे तो electron जो है, electron किरण पुंज है वो रिफ्लेक्ट होके चला जाता है। लेकिन, लेकिन जब हमने जीरो पोटेंशियल पे रखा तो electron जो पुंज है वो आर पार निकल जाता है। तो इसी कंक्लूजन को हम यहाँ पे लिखेंगे case first. Case first, case first क्या कहता है कि जब ग्रिड को शून्य विभव पर रखा जाता है तो आपतित electron पुंज क्रिस्टल से क्या हो जाता है, पारगमित हो जाता है, जैसा कि हमने एक्सपेरिमेंट में देखा। केस सेकंड क्या है, जब ग्रिड को धन विभव मतलब पॉजिटिव पोटेंशियल पर रखा जाता है तो आपतित electron पुंज क्रिस्टल से परावर्तित हो जाता है तथा इस स्थिति में प्रभावी जो द्रव्यमान है वो क्या है, ऋणात्मक प्राप्त होता है। मतलब धन विभव पे रखा तो आपको effective जो मास है वो नेगेटिव मिलेगा और परावर्तित तो यहाँ पे भी होता है। थर्ड केस है, जब ग्रिड जो है ऋण विभव पे है मतलब नेगेटिव पोटेंशियल पर रखा जाता है तो आपतित electron पुंज है क्रिस्टल पुंज से परावर्तित हो जाता है। सेकंड केस में भी ऐसा ही होता है तथा इस स्थिति में electron का जो प्रभावी जो द्रव्यमान है वो क्या आता है, धनात्मक आता है। तो आपको दो चीज़ें ध्यान रखनी है, जब ग्रिड नेगेटिव पॉजिटिव पोटेंशियल पे है, धन विभव पे है, जब ग्रिड पॉजिटिव पोटेंशियल पे है तो effective mass नेगेटिव आएगा और जब ग्रिड जो है नेगेटिव पोटेंशियल पे है तो effective mass पॉजिटिव आएगा और इन दोनों ही केसों में electron पुंज जो है वो परावर्तित होगा। देखो यहाँ पे भी परावर्तित हो रहा है, यहाँ पे भी परावर्तित हो रहा है। तो बहुत ही आसान सा टॉपिक था, उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आया होगा। तो नेक्स्ट क्लास में हम नेक्स्ट यूनिट को डिस्कस करेंगे। तो आज की क्लास में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।